एपिसोड नंबर 88 की स्टार्टिंग होती है और किन्लुआई गुस्से से कह रही होती है, जब तुम्हारी मॉम प्रेग्नेंट थी, जब तुम्हारे डैड की सीढ़ियों से गिरने से मृत्यु हो गई थी। और वहीं हिशवेन ये सब इमेजिन करते हुए मन में कह रहा होता है, हे भगवान, ये कितना प्रफुल्लित करने वाला है। और वहीं ली गुस्से से उसे कहता है, बस तुम इसे एक और बार कहो। और फिर किन्लुआई कहती है, मैं बिल्कुल भी गलत नहीं हूँ और तुम मेरे एक्स हस्बैंड हो, ऐसी मनगढ़ंत बातें मेरे बच्चों को मत कहो। और फिर हिशवेन ली को चिढ़ाते हुए कहता है हाँ उनके डैड की भी मृत्यु गिरने से ही हुई, उनका सिर ज़मीन पर लगा और उनके सिर से खून बहने लगा। और ये सब सुनकर ली को बहुत गुस्सा आ रहा होता है और फिर वो कहता है, क्या मैं सच में मीनिंगलेस वर्ड हूँ? अब किन्लुआई कहती है हाँ बिल्कुल। और फिर ली उससे कहता है तो फिर तुम मुझे कैसे समझाऊँगी कि इस साल तुम्हारा बच्चा ठीक पाँच साल का ही कैसे है? और ये ठीक उस समय से मेल खाता है जब तुमने मुझे पाँच साल पहले छोड़ा था। और फिर ली अपने बेड से उतर जाता है और किन्लुआई की तरफ़ आगे बढ़ते हुए कहता है, तुम मुझसे ये मत कहना कि तुमने मुझे छोड़ने के बाद तुरंत शादी कर ली और दस महीने तक तुमने उन्हें कैरी किया। और वही किन्लुआई कांपते हुए मन में कह रही होती है, शांत रहो, ये सिर्फ़ उसकी अटकलें है, उसे मेरे प्रेगनेंसी के बारे में पता नहीं चला होगा। और ली किन्लुआई के पास अगर उससे कहता है, तुम मुझे जवाब क्यों नहीं देती? और वही मिंगजी किन्लुआई को देख रहा होता है और फिर वो ली के सामने जाता है और उसे रोकते हुए कहता है, अरे अंकल, हमारे डैड सच में मर चुके हैं, उनकी मेमोरियल टेबलेट आज भी हमारे घर के तहखाने में रखी हुई है और जुआन और मैं अक्सर वहाँ चोरी छुपे जाते हैं और उनसे बातचीत करते हैं। ये सुन ली उससे कहता है, मेमोरियल टेबलेट मैं अभी भी ज़िंदा हूँ, मुझे कब्र बनाने की क्या ज़रूरत है? और तभी किन्लुआई उससे कहती है, तुम सचमुच उनके डैड बिल्कुल नहीं हो। और फिर वो जुआन और मिंगजी से कहती है, चलो मैं तुम्हें खेलने के लिए अम्यूजमेंट पार्क ले चलती हूँ। ये सुन वो दोनों ही खुश हो जाते हैं और मिंगजी कहता है, मॉम अब सच में बहुत ही अच्छी है। और किन्लुआई दोनों का हाथ पकड़कर वहाँ से ले जाने लगती है और वहीं मिंगजी कह रहा होता है, मॉम मैं वहाँ कुछ स्वादिष्ट खाना चाहता हूँ। और वहीं जुआन भी कह रही होती है, मॉम मैं मेरी गो राउंड खेलना चाहती हूँ। फिर किन्लुआई उनसे कहती है हाँ ठीक है ठीक है, मैं तुम दोनों की बात सुनूँगी। ये कहते हुए वो वहाँ से निकल जाते हैं और फिर ली कहता है किन्लुआई जब से तुम वापस आई हो तब से मेरा तुम्हें वापस जाने देने का कोई इरादा नहीं है और अब इसके अलावा तुम तो मेरे बच्चों को भी पाल रही हो। और फिर सीन शिफ्ट होता है, हमें पार्किंग लॉट दिखाया जाता है जहाँ किन्लुआई मिंगजी और जुआन से कह रही होती है, जुआन और मिंगजी मेरी बात ध्यान से सुनो, फ्यूचर में जब भी वो अंकल तुमको दिखे तो तुमको उनसे सतर्क रहना है और हो सके तो तुम उनसे दूर रहना और अगर वो तुम्हें कुछ खाने को दे तो तुम उसे मत खाना, ठीक है? फिर जुआन कहती है, पर क्यों? हालाँकि वो अंकल थोड़े बुरे हैं लेकिन मैं फिर भी उनके करीब जाना चाहती हूँ। फिर मिंगजी कहता है, मैं भी। और फिर किन्लुआई कहती है, नहीं, अभी थोड़ी देर पहले तुम दोनों ने कहा कि वो एक बहुत बुरा इंसान है और वो बहुत ही बड़ा झूठा है, तुम अपनी मॉम की बात सुनो और तुम उससे दूर रहो। और फिर जुआन और मिंगजी कहते हैं, वो हमसे बस ये झूठ बोल रहा है कि वो हमारा डैड है, बाकी तो सब ठीक है मॉम। और फिर किन्लुआई कहती है, क्या तुम दोनों को अपनी मॉम की बातों पर विश्वास नहीं है? और उस अंकल को सचमुच बच्चे बिल्कुल पसंद नहीं है, वो तो बस ये इंतज़ार कर रहा है कि तुम दोनों उसे पसंद करो और फिर वो तुम दोनों को उठाकर अपने साथ ले जाए और उसके बाद तुम अपनी मॉम, ग्रैंड माँ, अंकल और ग्रैंडपा को कभी नहीं देख पाओगे। क्या तुम लोग ये चाहते हो? ये सुन मिंगजी कहता है, अगर हम उस अंकल के करीब गए तो क्या हम आप सभी को कभी नहीं देख पाएँगे? फिर किन्लुआई परेशान होते हुए कहती है, हाँ बिल्कुल। और गाइस के साथ एपिसोड नंबर 88 यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।